Hello friends, welcome back to Hindi mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का Hindi Mirror पर फिर से स्वागत है। आज हम जो कंटेंट लेकर आए हैं, लगातार हम आपके लिए तीनों वीडियो डालेंगे, यानी कि तीनों ही क्लासेस की, चाहे आपका BA FIRST YEAR है, चाहे आपका सेकंड ईयर है, चाहे आपका थर्ड ईयर है। और सब्जेक्ट जो आपके रह चुके हैं, अभी आपका संस्कृत का पेपर होना है, तो संस्कृत के पेपर का कंटेंट हम आपके लिए अपलोड करेंगे, जिसमें आपको पहले बुक से कराएँगे, फिर उसके बाद आपका जो हम पेपर जो है प्रीवियस पेपर उसको अपलोड करेंगे। चलिए पहले बुक का कंटेंट अपलोड करते हैं स्टेप बाय स्टेप आपके जो हैं, पहले FIRST YEAR, फिर सेकंड ईयर, फिर थर्ड ईयर, पर अभी फ़िलहाल जो लेकर आए हैं BA FIRST YEAR का कंटेंट है BASL 101। अब इसमें जो है यूनिट चेक करेंगे पहले कि आपकी कितनी यूनिट हैं और पेपर का नाम क्या है। पेपर का नाम है आपका नाटक अलंकार एवं छंद, और प्रथम खंड में अभिज्ञान शाकुंतलम के लिए है जो कि कालिदास द्वारा लिखा गया है। द्वितीय खंड में आपके अलंकार चंद्रालोक पंचमयूख है। फिर उसके बाद तृतीय खंड में अलंकार व छंद हैं। फिर इसके बाद आपका जो है बस इतनी ही आपकी यूनिट है। तो कुल मिलाकर इन खंडों में थर्टीन यूनिट आपकी बैठती हैं। थर्टीन यूनिट में कौन कौन सी इम्पोर्टेंट आपके लिए बहुत ज़्यादा है, हंड्रेड परसेंट जहाँ से क्वेश्चंस बनेगा ही बनेगा वो आपको बताया जाएगा, और साथ में किस किस को आपको गो थ्रू करना है वो चीज़ भी आपको बताई जाएगी। चलिए शुरू करते हैं। जुड़ जाइए जो स्टूडेंट अभी तक नहीं जुड़े हैं, और जो जुड़ चुके हैं लाइक कर लीजिए, शेयर कर दीजिए, और क्या नाम क्या करना है सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन हिट कर देना है फटाफट। लाइक तो बनता है, शुरू हो चुकी है वीडियो आपकी, और शेयर कर दीजिए सभी BA FIRST YEAR के स्टूडेंट्स के लिए। तो इसमें जो पहले यूनिट का नाम है इस वाले खंड में नाट्य साहित्य का उद्भव एवं विकास, कालिदास का जीवन वृत्त, उनकी काव्य प्रतिभा। तो सबसे पहले इम्पोर्टेंट तो आपके लिए बनता है काल, कालिदास का जो जीवन परिचय है उसको याद कीजिए, और नाट्य साहित्य का उद्भव विकास, दो ही टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये। बाकी यूनिट के अंदर देख लेते हैं। नाट्य शब्द का अर्थ, नाट्य नाट्य साहित्य का उद्भव, नाट्य साहित्य का विकास, ठीक है, अर्थ कैसे, विकास कैसे, उद्भव कैसे, और कालिदास का जीवन परिचय, इनकी स्थितियाँ और इनकी रचनाएँ। बस इतना ही आप कर लीजिए, और यहाँ से प्रश्न हंड्रेड परसेंट आपका बनेगा। चलते हैं सेकंड यूनिट की तरफ। सेकंड यूनिट में देख लेते हैं कौन-कौन से टॉपिक आपके आ रहे हैं। वैसे तो आप हिंदी में ही लिखते हैं, लेकिन कुछ कोटेशंस होती हैं जो अगर आप संस्कृत में उनको लिखेंगे तो आपके नंबर अच्छे बन जाएँगे। नेक्स्ट है अभिज्ञान शाकुंतलम के जो कथा वस्तु है, सारांश आपसे पूछा जा सकता है, साथ में पात्रों का चरिचित्रण देखेंगे कौन कौन से पात्र इसमें इम्पोर्टेंट हैं। फिर उसके बाद नाट्यशास्त्रीय वैशिष्ट्य यानी कि क्या विशेषताएं हैं, बस यही तीन टॉपिक हैं महत्वपूर्ण। और अभी देख लेते हैं इसमें क्या बन सकता है। इसकी कथा वस्तु यानी कि आपको सारांश कर लेना है, यानी कि कथा सार कर लेना है, मूल कथा कर लेनी है। कई बार ऐसा होता है कि सारांश लिखा हुआ आ जाता है या फिर कथा सार लिखा हुआ आ जाता है। जो स्टूडेंट होते हैं सिर्फ ओनली सार लिखा हुआ आ जाता है तो स्टूडेंट जो है कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसमें क्या करना है। तो सार है, कथा सार है, कथा वस्तु है, मूल कथा है या फिर सारांश है, सबका अर्थ एक ही होता है कि आपको उसकी समरी लिखनी है, ठीक है। अब यहाँ पर चरिचित्रण शकुंतला का तो ज़रूर कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट एग्ज़ाम में बनता है। दुष्यंत और कर्णों को भी गो थ्रू कर लेना, यहाँ से भी प्रश्न आपका बन सकता है। और इस ग्रंथ की वैशिष्ट्य क्या है, नाट्यशास्त्रीय, तो वो भी आप याद कर लीजिए, पूछी जा सकती हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है वो आपको बता दिया गया है। चलिए आगे चलते हैं आपकी यूनिट पर। थर्ड यूनिट की तरफ हम आ चुके हैं। थर्ड यूनिट है आपकी अभिज्ञान शाकुंतलम प्रथम अंक, मूल पाठ, वही अर्थ क्या है, व्याख्या, व्याक व्याकरणात्मक टिप्पणी। अब यहाँ पर कौन कौन से अंक, अब यहाँ पर जो अंक हैं इसमें कुछ नहीं कहा जा सकता कि कहाँ से कौन सा लिया जा सकता है, ठीक है। तो इनको आपको सारा ही देखना पड़ेगा, कुछ नहीं कह सकते कि कौन सा इम्पोर्टेंट होंगी पंक्तियाँ। तो आपको अगर सारांश पता है और आपने ठीक से पढ़ा है तो कहीं से भी कोई भी पंक्ति आए और पता ही है, बस दो चीज़ें आपको मेन इसमें होती हैं कि अभिज्ञान शाकुंतलम किसके द्वारा लिखा गया है, जो पंक्ति आई है वो आपको पता हो कि ये कहाँ से है और किस तरह से इसमें आपको एक्सप्लेन करना है, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आती। ज़्यादातर जो नंबर आपको मिलते हैं पंक्ति के जो रचयिता हैं उसके बारे में और कौन सी उससे रचना से ये है, उसमें नंबर मिलते हैं। एग्जामिनर जो आपकी व्याख्या होती है उस पर कम ध्यान देते हैं, आपने थोड़ा बहुत भी एक्सप्लेन किया हो तो नंबर मिल जाते हैं। साथ में नीचे जो टिप्पणी लिखी जाती है वो भी उस पर ध्यान दिया जाता है, ठीक है। चलिए आगे आज आ गए हम द्वितीय तृतीय अंक में, वही व्याख्या है तो इसमें भी आपको व्याख्या करनी है। अभी जितनी भी यूनिट है आगे सब व्याख्या वाली हैं, तो इनको सभी को एक बार गो थ्रू कर लेना। आपको सिर्फ जो पंक्तियां हैं वो देखनी है, बाकी अभिज्ञान शाकुंतलम तो आपको पता ही है किसके द्वारा लिखा गया है। आपको बस इसमें ये देखना है कि ये पंक्ति इसकी है, है ना। चलिए आ चुके हैं नेक्स्ट यूनिट पर। यहाँ पर भी चतुर्थ अंक में भी व्याख्या ही हैं, ये भी आपको देखना है। एक से ग्यारह मूल पाठ व्याख्या, ठीक है, अभिज्ञान शाकुंतलम चतुर्थ अंक। अब ये नहीं कह सकते ना कि फर्स्ट अंक में से आएगा, सेकंड में से आएगा, थर्ड में से आएगा, फोर्थ में से आएगा, कौन से अंक में से आएगा ये हम डेफिनेटली नहीं कह सकते। और वो देख आपको करना भी नहीं चाहिए। अगर आपको पता है कि ये वाली पंक्तियाँ जो मैं भी आपको बता रही थी तो बिल्कुल आपका सही जाएगा। पंचम अंक, अंक में भी वही है।
तो इस प्रकार से पाँचों अंक तक आपको ये सब करना है। अब आ चुके हैं द्वितीय खंड में पहली यूनिट अलंकार चंद्रालोक पंचम मुख। अब देख लेते हैं, अलंकार आपने पढ़े ही हैं, इसमें आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, बचपन से आप पढ़ते आ रहे हैं अलंकार तो। अब यहाँ पर अलंकार का अर्थ एवं स्वरूप कर लीजिए, काव्य में अलंकारों की उपादेयता यानी कि क्या महत्व है, और अलंकारों के भेद, शब्दालंकार और अर्थालंकार, शब्दालंकार के भेद, फिर अर्थालंकार के भेद, ये भी आपको सारा पढ़ना है। तो चंद्रालोक के बारे में भी आप पढ़ लीजिए। अब चलते हैं नेक्स्ट यूनिट पर। आपकी नेक्स्ट यूनिट आ चुकी है, एट यूनिट पर हम पहुँच गए हैं। अनुप्रास, श्लेष और यमक सारे नहीं हैं, तीन ही इन्होंने लिए हैं आपके अलंकार। तो इन अलंकारों में अनुप्रास के भेद जरूर पढ़ लीजिएगा, क्योंकि यहाँ भेद में से भी क्वेश्चंस बन जाता है। ऐसे ही श्लेष के खंड श्लेष, भ्रंशश्लेष, यमक, लक्षण, ये सारा आपको पढ़ना पड़ेगा, इससे आप नहीं बच सकते। और ये इतना जो है टिपिकल भी नहीं पड़ेगा, क्योंकि बचपन से ही आपको ग्रामर पढ़ा दी जाती है, व्याकरण पढ़ा दी जाती है, सेकंड क्लास से व्याकरण लग जाती है और अलंकार आपके बचपन से ही शुरू हो जाते हैं। तो थोड़ा बहुत ही आपको इधर उधर चेंज करना है, बाकी आपका जो है पढ़े हुए हैं। हाँ, ये थोड़ा नए अलंकार हैं आपके लिए। अब अपहृति, व्यतिरेक, विभावना, तो इनको पढ़ लीजिए। इनमें से जो ज़्यादा आपके लिए इम्पोर्टेंट है विभावना है, तो इसको आप अच्छे से देख लीजिएगा। वैसे तो सारा ही आपको पढ़ना पड़ेगा। अलंकार की डेफिनेशन पढ़ लीजिए, एक एक उदाहरण कर लीजिए, बस इतना ही काफ़ी होता है। अब आ चुके हैं तृतीय खंड पर, अलंकार एवं छंद। ठीक है, अब यहाँ पर उपमा अलंकार यानी कि आपके जो शब्दालंकार है, अर्थालंकार है, यहाँ पर ऊपर शब्दालंकार थे, वो अब यहाँ आ चुके हैं अर्थालंकार। इसमें उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, इसमें उपमा, उत्प्रेक्षा और रूपक बहुत महत्वपूर्ण है। ऊपर जो आपके था अनुप्रास बहुत महत्वपूर्ण था, तो इनकी अर्थ परिभाषा, ठीक है, और इनके एक एक उदाहरण, एक एक उदाहरण भी आप पढ़ लोगे तो कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, आप आसानी से आप क्वेश्चन को आप कर लोगे। अब अतिशयोक्ति इम्पोर्टेंट है, निर्देशना इम्पोर्टेंट है, बाकी इनको गो थ्रू कर लेना। अब देखना यहाँ पर सिर्फ उदाहरण और व्याख्या इन्होंने दी हुई है। चलते हैं नेक्स्ट यूनिट की तरफ। आपकी क्या है अब नेक्स्ट यूनिट, नेक्स्ट यूनिट अब ट्वेल्व पर हम आ चुके हैं। स्मृति, भ्रांति, संदेह, दृष्टांत, अर्थांतर, न्यास। तो इसमें आपको भ्रांति कर लीजिए, संदेह अलंकार कर लीजिए, यही ज़्यादा आपके इम्पोर्टेंट रहेंगे। और आपने देखा होगा कि जो आपका हिंदी का फर्स्ट पेपर हुआ था उसमें भी सारी व्याकरण थी, और आपका जिनके पास इंग्लिश थी उसमें भी सारे व्याकरण थी। आपका जो फर्स्ट पेपर है FIRST YEAR का, सारा व्याकरण से ही संबंधित है, किसी भी लैंग्वेज में हो, चाहे हिंदी में हो, चाहे आपका इंग्लिश में हो, चाहे आपका संस्कृत में हो। और भी अगर आप लैंग्वेज लेंगे तो वहाँ भी आप फर्स्ट पेपर सारा व्याकरण का ही पढ़ेंगे, और व्याकरण हर लैंग्वेज में होती है।
लैंग्वेज आपको मालूम है, ट्वेंटी टू लैंग्वेज है हमारे देश में। चलिए आगे चलते हैं, छंदों के लक्षण एवं उदाहरण। तो छंदों के अब छंद पर आ चुके हैं, बहुत ही कहना चाहिए आपके लिए बहुत ही टिपिकल ये जो है क्या यूनिट जाने वाली है। जिनकी अच्छी पकड़ है छंदों पे तो उनको तो नहीं लगेगी, लेकिन जिनको नहीं आते हैं छंद, उनकी अच्छी से प्रैक्टिस नहीं है तो बहुत टिपिकल होगी। तो अगर आप इस यूनिट को करना चाहें तो कर लीजिए, अगर आपकी अच्छी पकड़ है तो मैं बता देती हूँ आपको इसमें क्या करना है। एक तो आप यहाँ पर इसका कर लीजिए, फिर यहाँ पर बसंत तिलिका शिखरणी, इसमें शिखरणी और बस बसंत तिलका का कर लीजिए, ठीक है, और भुजंग प्रयाता कर लीजिए। बस इनके लक्षण और उदाहरण तैयार कर लीजिए। यहाँ पर अनुष्टुप कर लीजिए, इंद्र वज्रा और उपेंद्र वज्रा, बस इतना ही आपके लिए सफिशेंट रहेगा। अब आते हैं नेक्स्ट, थर्टीन यूनिट थी या फोर्टीन यूनिट हमें याद नहीं है, चलिए चलिए देख लेते हैं। हाँ थर्टीन ही यूनिट थी। चलिए बने रहिए HINDI MIRROR के साथ। वीडियो पसंद आई है तो एक लाइक तो बनता है, और काफ़ी टाइम से आप बोल रहे थे कि मैडम करा दीजिए। छंद में देख लीजिए मात्राओं का बड़ा रोल होता है, तो ये मात्राएं आपको काउंट करनी आनी चाहिए, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर आर्या है, इसका देख लीजिए आर्या के बारे में उदाहरण, अनुष्टुप वर्ण, ये वर्णिक छंद है, दो प्रकार के छंद होते हैं आपको पता ही है, मात्रिक छंद, वर्णिक छंद। तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि कौन सा वर्णिक छंद है, कौन सा मात्रिक छंद है। तो इससे इसको लौकिक साहित्य में पद्य तथा श्लोक भी कहते हैं। इसका लक्षण इस प्रकार है, बस लक्षण तैयार कर लीजिए और यहाँ पर इसका बता दीजिए क्या क्या है, बस। और क्या, अनुष्टुप छंद दो प्रकार के होते हैं, इसके बारे में यहाँ पर बता दीजिए। बाकी इतना ज़्यादा टिपिकल भी नहीं है, आपको सिर्फ मात्राएं याद होनी चाहिए कि किस छंद में किस किस तरह मात्रा लगती हैं और कितनी लगती हैं, ठीक है। इंद्र वज्रा भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद कर लीजिएगा, यहाँ से क्वेश्चन आपका बन सकता है। तो बने रहिए HINDI MIRROR के साथ। थोड़ा आपका प्रीवियस क्वेश्चन पेपर लेकर आऊँगी शाम तक, तो उससे आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा कि किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में बन रहे हैं। तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, और शेयर तो बनता है, बिल्कुल कीजिए सभी स्टूडेंट्स के लिए, आप ही तरह जो इस तरह की वीडियो का वेट करते रहते हैं।